तो फाइनली साथियों, Bihar DElEd प्रवेश परीक्षा 2024 का फाइनल एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो गया है। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपना एडमिट कार्ड अभी तक डाउनलोड नहीं किए हैं या फिर कुछ इनवैलिड बता रहा है या गलत बता रहा है और डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। तो स्टेप बाय स्टेप इस video को आप सभी देख लीजिए कैसे डाउनलोड करना है और कैसे आप सभी अपना पीडीएफ अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। साथ ही साथ आप सभी को ध्यान रखना है, इस एडमिट कार्ड को लेमिनेशन करके एग्जामिनेशन हॉल लेकर के नहीं जाना है। बाकी आप सभी नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये डाउनलोड करके हम सेव करके रखे हुए पीडीएफ के रूप में है। आप सभी को कैसे डाउनलोड करना है, इसके लिए आप सभी अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है, क्रोम ओपन कर लेना है और इसमें आप सभी को सर्च करना है Kosi Study. दोस्तों, जो पहले का ऑफिशियल वेबसाइट था उस पर एडमिट कार्ड जारी नहीं किया गया है, नया वेबसाइट पर यह लिंक जारी किया गया है। तो वह लिंक आप सभी को कहां से मिलेगा वो सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट डेट ऑफ बर्थ डालने में गलती करते हैं, जिसके वजह से एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाते हैं। तो पहले आप सभी video को पूरा ज़रूर देख लीजिए, जिससे कि आप सभी को बार बार ये समस्या नहीं आए, एक बार में आप सभी समझ जाए। तो गूगल में आना है और गूगल में आप सभी को सर्च कर लेना है Kosi Study. आप सभी का पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर ही आप सभी को एक लिंक दिखाई देगा, Bihar DElEd admit card 2024 link. यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है यह आर्टिकल पढ़ना चाहे तो आप पूरा पढ़ सकते हैं, पूरी जानकारी विस्तार से यहाँ पर बताई गई है। दो शिफ्टों में यह परीक्षा होगी, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। टेंथ स्टैंडर्ड का सभी क्वेश्चन पूछा जाएगा, 120 नंबर का क्वेश्चन होगा और 120 क्वेश्चन होगा, सभी के लिए एक मार्क निर्धारित है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे Bihar DElEd admit card release now, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ link one, link two, link three को छोड़ देना है, रिलीज now पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे एक नया लिंक ओपन होता है। इस लिंक को आप डायरेक्ट गूगल में सर्च नहीं कर सकते हैं या फिर ऑफिशियल वेबसाइट जो DElEd Bihar dot in था, डॉट कॉम था, उससे उस पर जो है इसको जारी नहीं किया गया है। तो आप सभी को इसी तरीके से Kosi Study पर आना है, वहाँ से इस लिंक को प्राप्त कर लेना है। अब यहाँ पर यूज़र आईडी के रूप में अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में डालना है और बीच बीच में आपको डैश लगाना है। जैसे कि आपको मान लीजिए जीरो तीन डैश जीरो तीन डैश दो हज़ार आपका जन्म तिथि है, तो ये डैश आप सभी को लगाना ही है, तभी आप डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर कैप्चा डाल देना है इसमें और यहाँ पर क्या करना है, लॉगिन पर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर हम एक यूज़र आईडी को फिलअप कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम कैप्चा कोड और जन्म तिथि सही सही भर लिए हैं। आप सभी को ध्यान रखना है, जन्म तिथि जो आप डालेंगे इसमें जो है आपको पहले डेट डालना है, डैश लगाना है, फिर मंथ डालना है, फिर डैश लगाना है, फिर उसके बाद ईयर डालना है।
तो अगर आपका तीसरा मंथ है तो जीरो तीन लगाना है, तीसरा तारीख है तो जीरो तीन लगाना है, तो जीरो आपको ज़रूर दो अंक में डालना ही है। इसके बाद आपको कैप्चा कोड डाल करके लॉगिन पर क्लिक करना है। चलिए हम आपके सामने लॉगिन पर क्लिक किए हैं और यहाँ पर देखेंगे कि ये जो है आप सभी का एडमिट कार्ड कुछ इस तरीके से आ जाएगा और यहाँ पर आपका जो है पूरा डिटेल जो है यहाँ पर शो करेगा। ठीक है, इस पीडीएफ को आप सेव भी कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूरा पीडीएफ पाँच पेज का है, आप इसको देख सकते हैं पूरा। इसके बाद पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, क्लिक here to print, यहाँ पर क्लिक टू प्रिंट पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यह देखेंगे आप सभी का पीडीएफ पेज में सेव होना शुरू हो जाएगा। यह पांच पेज में आपका सेव होगा। इसको चाहे तो आप यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद यहाँ पर जो है आप इसको अपने फाइल मैनेजर में सेव कर सकते हैं। तो ये जो है आपका पीडीएफ आपके मोबाइल में सेव हो चुका है। तो इस तरीके से आप सभी अपना पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी भी कोई भी समस्या आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे आपको एक बार फिर से दोबारा इस video को देख लेना है। गूगल में आना है, गूगल में सर्च करना है Bihar DElEd admit card 2024 Kosi study, और सबसे पहला आर्टिकल जो आपका होगा इसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ से भी आप जो है उसी आर्टिकल पर आ जाएगा और यहाँ से आप अपना लिंक प्राप्त कर सकते हैं और एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं।